सभी सदस्यों को नमस्कार। आज का वीडियो भी ARESA और AREWA से संबंधित है। जैसे आप सभी को पता होगा, 21 तारीख यानी कि बीता हुआ कल ARESA दार्जिलिंग और ARESA सालूगाड़ा के जो प्रेसिडेंट ने एक वीडियो निकाला था, उसके रिस्पॉन्स में मैंने एक वीडियो दिया था। और मुझे ARESA ग्रुप से कई पोस्ट जो मुझे मिला है स्क्रीनशॉट के ऊपर, जिसमें ARESA डायरेक्टर जो अभी टू आई सी कार्की जी हैं, उन्होंने जो है इन दोनों प्रेसिडेंट को वीडियो निकालने पर शाबाशी दिया है। बोला कि हैट्स ऑफ, हैट्स ऑफ करके दे रखा है और सभी को बता रखा है तुलसी नायर को अलग करना है, मतलब मेरे खिलाफ, उससे मेरे को कुछ संबंधित नहीं है। लेकिन मैं बिल्कुल सीरियस हूँ। जो कंप्लेन हमने रिटर्न कंप्लेन भेजा था चेयरमैन ARESA को, जो इनके पास जाता है डायरेक्टर के पास, जो ये जो चार जो प्रेसिडेंट हैं ARESA के, जो गलत ढंग से जो पैसा कलेक्ट कर रहे हैं, इवन विडो से भी जो ले रहे हैं कमीशन, इनके ऊपर अगर एक्शन नहीं होता है तो यह समझा जाएगा कि ARESA डायरेक्टर भी इसमें इन्वॉल्व है, इसका शेयर उनके पास भी जाता है, तो उनको भी मैं लीगली इसको एक्शन लूँगा। ARESA डायरेक्टर को इस वीडियो के द्वारा मैं एक वार्निंग भी देता हूँ। दूसरी बात, मुझे दो पोस्ट ऐसे मिले हैं जो डिफेमेटरी है, उसके ऊपर अभी मैं चर्चा कर रहा हूँ आप लोगों के साथ। ये देखिए, पहला पोस्ट तो मुझे जो मैंने स्क्रीनशॉट लेके रखा है मैंने अपने मोबाइल में, जो कमांडेंट वजीर सिंह जो इन्होंने पब्लिश किया, जो ARESA रोहतक का, रोहतक का है, मेरे अगेंस्ट में डिफेमेटरी स्टेटमेंट है। देखिए जो व्हाट्सएप में पब्लिश हो चुका है, एक्स मैन लूट, एक्स मैन को लूट लूट कर सुबेदार वी टी नायर ने अपना घर बना लिया है और अभी भी कुछ लोगों का समझ में नहीं आ रहा है। एक्स सूबेदार, ये 2 लाख का फिगर दिखा रखा है, ये एक्चुअल में एक्स मैन 2 लाख एक्स मैन, मेरे हिसाब से जो है लगभग 1 लाख ही है, इनके हिसाब से शायद होगा। ये 2 लाख एक्समैन को बेवकूफ़ बना लिया है, बोला किसने, तुलसी नायर ने। और कुछ लोगों, लोगों अभी भी समझ नहीं आ रहा है, इसे पूछा, पूछा जाए इतना आ, अच्छा घर बनाया है, उसका सोर्स ऑफ इनकम क्या है। यानी कि ये जो है डिफेमेटरी स्टेटमेंट है। देखिए इसके लिए जो है मैं वजीर सिंह को, कमांडेंट वजीर सिंह को इस वीडियो के द्वारा बता रहा हूं कि एक हफ्ते के अंदर यदि आप अनकंडीशनल अपोलॉजी मुझे देता नहीं है, आज 22 तारीख है, 29 तारीख तक, जुलाई 29 तक यदि आप मुझे अनकंडीशनल अपोलॉजी अगर नहीं देता है तो आपके खिलाफ मैं क्रिमिनल डिफेमेशन फाइल करूंगा और 50 लाख रुपए आप तैयार करके रखना, क्योंकि आपको मालूम होना चाहिए कोई गलत चीज़ को यदि पब्लिश किया जाता है उसके ऊपर डिफेमेशन बनता है, आईपीसी 499 वो सेक्शन आप पढ़ लेना। तो एक हफ्ते का समय मैं दे रहा हूँ आपको, ये जो है इसका ये एक अपोलॉजी ले देना है आपने मुझे। और दूसरा जो है ये महासिंह खत्री है कोई साइफर सी एच एम, उन्होंने एसोसिएशन के खिलाफ भी उन्होंने कुछ काम बात किया है, मैं पढ़ के बताता हूँ। हिंदी में लिखा है उन्होंने, मैं बार बार कह रहा हूँ कि AREWA ऑल इंडिया के पैसों का दुरुपयोग हो रहा है, आज तक कभी ऑडिट नहीं हुआ। देखिए आज तक कभी ऑडिट नहीं हुआ बोला है, और ना ही कोई रिपोर्ट एजीएम में पेश की गई। इसके बारे में मैं आपको जो है ये इसके जो स्टेटमेंट ये बिल्कुल गलत दे रहा है। ये है देखिए नौवां एजीएम का मिनट्स ऑफ द मीटिंग है, देखिए नौवां एजीएम का जो कि पंजाब में हुआ था बटाला में 29 अक्टूबर 2023 में। उसका देखिए आप सीरियल नंबर 9 में ले जाता हूँ आप लोगों को। ये देखिए 9 में है national treasurer warrant officer Venugopal Nair retired presented audited statement of accounts of the association for the financial year 22-23 का जो है ऑडिटेड अकाउंट जो है पेश किया गया एजीएम में। He explained in detail various heads of account, पूरे जो हेड्स है उसके बारे में एक्सप्लेन किया, and the expenditure incurred therein, जो भी उसके बारे में बताया। He gave an overview of the fixed deposit and the balance occurred at the end of the financial year 2022-23 में जितना भी जो डिपॉजिट हुआ, जो बैलेंस है उसके बारे में बताया। He said any member can visit the head office of the association in Trivandrum and personally check the accounts ledger to his satisfaction. उन्होंने यह भी बताया कोई भी सदस्य हेड ऑफिस त्रिवेंद्रम में आ सकता है और अपना लेडजर भी चेक कर सकते हैं अकाउंट्स का। Audit report of the accounts for the financial year in question already uploaded in R all India national E C WhatsApp group. WhatsApp group में जो है ऑडिट जो हुआ था उसका रिपोर्ट ऑलरेडी अपलोड कर चुका है। He informed members pass the financial report with voice vote. वो जो मेंबर जो उपस्थित थे उन्होंने जो है वॉइस वोट से पास किया गया। यह जो है देखिए ऑलरेडी बता रखा है, लेकिन इन जो ऑडिट भी मैं आपको दिखा दूं, ऑडिट रिपोर्ट, ये है ऑडिट रिपोर्ट देखिए, ये ऑलरेडी जो है पिछले साल एजीएम से पहले हमने ये जो चार्टर्ड अकाउंट, ये जो राज, ये राज एसोसिएट्स द्वारा होता है हमारा ये, उससे पहले एक इंटरनल ऑडिट भी होते हैं। देखिए ये लोग जो बोल रहे हैं, जो हमारे खिलाफ जो जो गलत गलत जो बात बोल रहे हैं उसके ऊपर जो है एक्शन लिया जाएगा। देखिए ये जो है, ये देखिए पूरा इसका ये अमाउंट मेरे को पढ़ के बताने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ऑलरेडी हमने अपलोड कर रखा है। कहने का मतलब ये है कि ऑडिट होता है, फिर ये जो एसोसिएशन का एजीएम होते हैं, अगर वो अगर ये Khatri as a member of AREWA AGM attend नहीं करता है और गलत गलत जो इन्फॉर्मेशन दे रहा है वह बिल्कुल हानिकारक है उनके लिए। इनको भी मैं बोलता हूँ कि ये अपना अपोलॉजी, जैसे मैंने उनको बताया था, AREWA जो है आपके ऊपर केस फाइल करेगा defamation का, यदि आप 29 तारीख यानी कि एक हफ्ते के अंदर जो है अब आप भी अनकंडीशनल अपोलॉजी देंगे एसोसिएशन के लिए। कौन? सी एच एम खत्री। क्योंकि दसवां एजीएम अभी होने वाला, देखिए हर साल एजीएम होता है, हर साल इसका ऑडिट होता है प्रॉपरली, उससे पहले इंटरनल ऑडिट होता है, अकाउंट जो है पब्लिश करते हैं। ये तो मैं पिछले साल का बताया है। जो है आप गलत इन्फॉर्मेशन देना लोगों को एसोसिएशन के प्रति, कौन? सी एच एम खत्री। ये आपका जो है मुझे चाहिए अनकंडीशनल अपोलॉजी एक हफ्ते के अंदर। और कमांडेंट वजीर को जो मैं बोलूँगा कि आपने मुझे देना है अनकंडीशनल अपोलॉजी, क्योंकि मेरे ऊपर आपने डिफेमेटरी स्टेटमेंट पब्लिश किया है व्हाट्सएप में, उसका स्क्रीनशॉट लेके मैं रखा हूँ। इसके जो एक हफ्ते का समय देता हूँ। देखिए, जो किसी भी गलत चीज़ को पब्लिश नहीं करना चाहिए। वैसे मैं कई सारे बात आप करते थे, लेकिन मैं ढीला बैठता था, लेकिन अभी मैं इसको सीरियसली ले रहा हूँ। पचास लाख रुपया आप तैयार करके रखना, कमांडेंट वजीर जी को बोल रहा हूँ मैं। ये जो स्टेटमेंट के अगेंस्ट में आपको नोटिस मिल जाएगा उनतीस तारीख के बाद, यदि मुझे आपका अपोलॉजी नहीं मिलता है तो। और मैं यही मैं सभी सदस्यों को बताना चाहता हूँ कि जो AREWA का जो कार्य है लॉफुल है, केवल मैं बोल नहीं रहा हूँ, ग्राउंड में भी लॉफुल है, आपको हर जगह दिखाई देगा। तो बिना जो है ये इन लोगों के पब्लिश किए हुए उसको जो है धिक्कारना है, लेकिन मुझे इनके ऊपर एक्शन लिए बिना भी नहीं हो सकता, इसलिए मैं एक्शन लूँगा। ARESA डायरेक्टर को भी मैं हिदायत देता हूँ, एक डायरेक्शन भी उनको भी देता हूँ कि आपके ARESA में जो गलत काम हो रहा है उसको त्रुटि को दूर करने के लिए कोशिश कीजिए, ना कि इनको शाबाशी देना, क्योंकि वो ये AREWA या तुलसी नायर के अगेंस्ट में बोल रहा है, शायद आप समझ रहे होंगे, अलग तरीके से उसको शाबाशी देना। लेकिन जो भी गलत कार्य जो पिन पॉइंट कर रखा है उस पिटीशन में, उस एप्लीकेशन में, जो जनरल कानिक सर के द्वारा मैंने लिखा गया था आपके चेयरमैन को, उसके ऊपर एक्शन मुझे दिखना चाहिए। क्या एक्शन लिया है उस पिटीशन में नहीं लिखा है, हमें भी बताना है आपने। यदि नहीं बताया जाता है तो एज एन ARESA डायरेक्टर आपके ऊपर भी मैं एक्शन लूँगा, लीगल एक्शन। आज तक इतना ही। जय हिंद, जय AREWA, जय भारत माता।